टेखिंग्स ही यह स्ट्रेचिंग्स में खिचाव परदा होता है तो जिससे आपकी लेग जो काफ मसल पेन, ईंकल पेन नी पेन यह सारे आपके पेन खतम होते हैं और प्लस अगर इसके बाद आप एक्सेसाइस करते हैं तो आपके एक्सेसाइस की परफार्मेंस वड़ती है क्योंकि आपके टिशूज और मसल्स फ्लेक्सिबल हो चुके होते हैं तो और ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है इससे आपको नीद बहुत अच्छे आती है सरे स्ट्रेचिंग करने से तो जिसको बहुत अख्यी इसको नीद आती है और आपका पॉष्चर सुध데्रटाथ आ देखिए आफ अगर स्ट्रेचिंग करते हैं तो बहुत अच्छ आपका पॉष्चर सुधर्ता है च्छ पूद्य पेड़ में तो आपके दर्द कम होती है और आपको टेंशन नहीं होता है एकर प्रेस से आपको छुटकारा मिलता है, जिससे आपका ब्लेट प्रेशर भी नॉर्मल रहता है, वो सरदर्द से राहत मिलती है, तो फ्रेंड्स देखिए सारे स्ट्रेसिंग के बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स है, तो आप इस्ट्रेसिंग कीजिए, बहुत अच्छी चीज़े इस्ट्रेसिंग, सारे बीमारियां, तनाव, आपका डिप्रेशन, स्ट्रेट्स सब खतम करती है, पेन किलर का काम करती है, आपको नीद अच्छी लाती है, तो फ्रेंड्स देखिए मेरे साथ, देखिए अब दोनों पाउं से कर लिजी, पहले आपने एक एक पाउं से करा, आपको कम सकम 20-20 टाइम्स करना है, पहले लेफ्ट लेक से 20 टाइम्स, फिर राइट लेक से 20 टाइम्स, और फिर दोनों पाउं पकड़के 20 टाइम्स करना है, देखिए अब इसमें ये देखिए शाप पाउं पुल ओगता हो हुआ है मैं फिर इधर करना है दोनों साइड मेइड किसमा की कंमर भी ट्विस्ट हो रही है तो आपका साइट फेट भी बर्न हो रहा है और फुल बोड़ी आपकी फ्लेदिम रही है जही है टम फेटs आपका खतम हो रहा है देखिए अब दोनों हाथों से इसको पकड़ लीजिए और बोड़ी को आगे पुश कीजिए ये देखिए अब इसमें क्या है आपका हाथ कान से टच रहेगा और इस पेर को छूना है इससे आमपिट फेट ये चला जाएगा आपका आमस फेट जाएगा किसी के बल्ले बहुत जादा मोटे हो जाते हैं तो वो चले जाएंगे आपके ये देखिए अगर आपका हाथ यहा तो बहुत ठीक है लेकिन आपका हाथ कान पे टच रहेगा इससे पूरी बोड़ी आपकी स्ट्रेच होगी साइड इस्ट्रेच है ये बहुत अच्छी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है देखिए बहुत सी महिलाओं को नींद की कमी बताते हैं सब देखिए अगर आप ये करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से नींद आएगी बस ये कि आपको खाना खाएको दो-तिन घंटे हो चुके हो तब आप कीजिए पेट आपका एकदम फुल भरावा नहीं होना चाहिए अब देखिए दोनों हातों से यहां पकड़ लीजिए पाओं को और बोड़ी को अपने आगे जुकाईए देखिए अगर वहां तक आपका हाथ नहीं जाता है तो आप पिंडली पे भी पकड़ सकते हैं आप गुटने के उपर जांग पे भी हाथ रख सकते हैं और यहां तक जाता है तो बेस्ट है देखिए धीरे धीरे आपका यहां तक जाने लग जाएगा अगर आप कर नहीं ज आता है तो तो फ्रेंट में चैनल को लाइक सब्सक्राइब किजिए थैंक्स फॉर वाचिंग